मुझें तो हमारे लिए केवल बाबा मांकाल की धार्मिक्स्तान नहीं लेकिन हमारा घर भी है और आज दर्शन करने का तुबारा शुब अफसर हमको मिला सौभागय मिला इस मंदिर के साथ सिंध्या परिवार की पुष्टेनी एक भावना जुड़ी हुई है और इस मंदिर को हम एक भव्य रूप धारन करवाना भी चाहते हैं और इसी के तहट पंद्रे वितायोक को मैंने निविदन किया था कि भगवार महांकाल की पुरानी जो निखार है उसे वापस लाने के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए और 75 करोड रुपए की मैंने मांग की थी जो उन्होंने स्विकार करके वित्मन्तराले को भेजा और फिर वित्मन्तराले ने भी स्विकारता दी मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूँ प्रदान मंत्री निर्मलासी थरामन जी को और पंद्र वित आयोग के पूरवध्यक्ष श्री एनके सिंग जी को तीनों ने इसे स्वीकृति प्रदान की है जो मैंने निवेदन उनको किया था और इससे एक भव्यरूप हमारा मंद्र धारन कर पाएगा यही मेरी एक आशा है प्राचीन ता जादा होनी चाहिए हमारे मंद्र में जैसे उधारन के तोर पे ये फौरे भी लगे हैं एक प्राचीन रुख होने चाहिए इन पुवारों की अंदर मैं देख रहा था गरवगरह में भी सफाई की सख्स जरूरत है जो वहां चांदी लगी है मेरे पूरवजों के द्वारा उसकी सफाई की भी बहुत जरूरत है तो इन सब चीज़ों को पुराना हमारा ये काला पत्थर है इसका पॉलिश का निखार निकलना चाहिए इन सब चीज़ों को उस योजना में हम लोग सम्मिलित करेंगे और हमारे मंदिर को एक भव्यरूप हम लोग पजान करने की कोशिश करेंगे प्रशीक्षण है विधायकों का मैं समझ रहा हूँ कि हम सब जनसेवक ही और जनसेवक होने के नाते हम लोग का दायत है कि हम अपने जनता के साथ और कारिकरताओं के साथ जुड़े रहे और उसी मार को प्रशस करने के लिए हमारे यश्रस्वी अध्यक्ष विश्णुदर शर्मा जी ने ये वर्ग आयोजित किया है मैं उनको भी सादुवाद और धुनियवाद रफित करना चाहता हूं वे लगातार अध्यक्ष गरहन करने के बाद इसी रहा पर चल रहे हैं कि किस तरीके से हम पार्टी को मजबूत करें और पिछले बार अध्यक्षों का एक वर रखा गया था उसके बाद कारिकार्णी का वर्ग रखा गया था इस बार विधायकों का वर्ग रखा जा रहा है तो इससे हम सब को प्रेड़ना मिलेगी इसका मुझे पूरा पूरा विश्वास मद्द प्रदिश में लगातार प्रशासनिक सरजरी की जा रही है बारा प्रशासन को दुरस्त रखना यह मुख्यमंत्री जी का का दायत वह और उनका हक है और जो भी कदम लेंगे मध्य प्रदेश के हित में ही लेंगे महारत जी अपनी सोच अपनी सोच अपनी विचारधारा संसत के पटल पे भी सपष्ट की है यह तीनों सुधार कानून सुधार करिशी कानून किसानों के पक्ष में हैं किसानों को जो सतर साल से जो एक राजनेतिक आज़ादी हमारे देश में हमें मिली है प्रजातंतर स्तापित होने के बाद लेकिन आर्थिक आज़ादी आज तक किसान को नहीं मिली थी सतर साल आएगा इन तीन किर्शी सुधार कानून के आधार पर और जो हक हर एक व्यक्ति को दिया जाता है इस देश में कि अपना उत्पादन कहां भी बेच पाए जिस से हमारा किसान वंचित था आज वही हक हमारे किसान को